एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि सूजियो परेशान होती है। हान जिंग कहता है कि ये सब कुछ तुम्हारी वजह से हो रहा है, क्योंकि तुम ही हमेशा मुझसे चिपकने की कोशिश करती हो। इस पर सूजियो को गुस्सा आता है और वो कहती है कि ठीक है, मैं अब तुमसे दूर रहूँगी। इतना कहकर वो जाने लगती है तो हान जिंग उसे रोक लेता है और कहता है कि मेरे बिना तो तुम अपने आप को ही नहीं बचा पाओगी, इन्वेस्टिगेशन क्या करोगी। सूजियो कहती है कि तुम्हारे आने से पहले भी मैं ज़िंदा थी और अपनी जॉब कर रही थी। इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगती है तो हान जिंग भी उसके पीछे जाता है। ये नज़ारा दीवार के पीछे छुपकर दो कांस्टेबल्स देख लेते हैं। सब कुछ देखकर उन्हें भी यही लगता है कि उन दोनों का अफेयर चल रहा है। इसके बाद सूजियो घर जाती है तो वहाँ उसकी फ्रेंड भी उसे हान जिंग का नाम लेकर टीज करती है, जिसे सूजियो उसे भी यही बताती है कि वो और हान जिंग दोनों बस पार्टनर्स हैं, इसके अलावा उनके बीच कुछ भी नहीं चल रहा है। इधर हान जिंग भी अपने घर जाता है तो उसका असिस्टेंट भी उसे टीज करता है। वो उससे कहता है कि आप और मिस सूजियो एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं, पर यह काफी दुख की बात है कि आप उनसे लीगली शादी नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारी गवर्नमेंट इसे अलाउ नहीं करेगी। इस पर हान जिंग गुस्से में उसे अपनी बकवास बंद करने को कहता है तो बोइंग चुप हो जाता है। इधर सूजियो की मदर सूजियो को खूब डांटती हैं क्योंकि पूरे मोहल्ले में उनकी काफी ज्यादा बदनामी हो रही थी। सूजियो कहती है कि मदर, लोगों का काम तो अफवाह फैलाना होता है, पर आपको मुझ पर यकीन करना चाहिए। इस पर उसकी मदर उसे प्यार से समझाती हैं और उसे हान जिंग से दूर रहने को कहती हैं। सूजियो उनसे प्रॉमिस करती है कि अब वो हान जिंग से दूर रहेगी। इधर हान जिंग सूजियो के बारे में सोचते सोचते सो जाता है। यहाँ वो एक बार फिर से सूजियो के साथ अपना ड्रीम शेयर करता है, जिसमें सिटी के सारे लोग मिलकर सूजियो और हान जिंग के रिश्ते पर सवाल उठा रहे थे। वो सूजियो की मदर से ये कहते हैं कि अगर तुम्हारी बेटी ने इस की मैन का साथ नहीं छोड़ा तो हम तुम्हें तुम्हारी बेटी और इस की मैन को इस सिटी से निकाल देंगे। यहाँ हान जिंग सूजियो से वादा करता है कि वो सूजियो को अपने साथ अपनी कंट्री ले जाएगा, पर सूजियो अपनी मदर की इंसल्ट होते नहीं देख पाती और वो हान जिंग को वहाँ से चले जाने के लिए कहती है, जिस पर हान जिंग काफी हार्ट ब्रोकन फील करता है। तभी सूजियो की नींद खुल जाती है और वो रिलैक्स फील करती है कि जो कुछ भी हुआ वो बस एक ड्रीम था। पर इधर हान जिंग नींद के खुलने के बाद भी काफी ज्यादा सैड होता है। नेक्स्ट डे सूजियो वेनजून के बुलाने पर उसका न्यू प्ले देखने जाती है, पर वहाँ पहुंचकर भी वो अपनी ही प्रॉब्लम्स को सोच रही होती है। वेनजून उसे समझाता है, उसे भी सारी बातें पता थी। वो उसे कहता है कि तुम अफवाहों की परवाह मत करो, जब तुम लोगों की परवाह नहीं करोगी तो वो भी अफवाह फैलाना बंद कर देंगे। तभी थिएटर में किसी फीमेल की गाने की आवाज आने लगती है, जिस पर सारे क्रू मेंबर्स डर कर वहाँ से भागने लगते हैं। इस पर सूजियो वेनजून से पूछती है कि ये सब कुछ क्या हो रहा है। वेनजून उसे बताता है कि ये आवाज इसे थिएटर में काम करने वाली एक एक्ट्रेस सी लुकिंग की है, जिसकी अब मौत हो चुकी है। उसने सिटी के टावर से कूदकर अपनी जान दे दी थी। अब उसकी आत्मा कुछ दिनों से वापस थिएटर में आकर इसी तरह से गाती है। ये जानकर सूजियो डर जाती है और तुरंत थिएटर से वापस चली जाती है।
इसके बाद थिएटर का मालिक सी लुकिंग की आत्मा को भगाने के लिए कुछ रिचुअल्स करवाता है, जिसमें एक प्रीस्ट एक की मैन को एक पिलर से बांधकर उसके आसपास आग जलाकर कुछ मंत्र पढ़ रहा था। तभी वहाँ हान जिंग आता है और उस प्रीस्ट को मारकर भगाने के साथ ही साथ सबको की मैन पर जुल्म करने के लिए खूब डांटता है। तो सूजी उसे समझाते हुए कहती है कि इस की मैन को यहाँ ज़बरदस्ती कोई नहीं लाया था, बल्कि वो पैसा लेकर अपनी मर्ज़ी से यहाँ आया है। वो उसे समझाते हुए वहाँ से जाने को कहती है, जिस पर हान जिंग गुस्से में वहाँ से चला जाता है। तभी वो की मैन जो रिचुअल के लिए आया था, उसकी नज़र दूर खड़ी चिलैन पर पड़ती है, जिसे देखकर वो काफ़ी सस्पिशियस तरीके से वहाँ से भाग जाता है, जिसे चीलैन को भी उस पर शक होता है। इधर थिएटर का ओनर सूजियो पर खूब गुस्सा होता है, क्योंकि वो इस रिचुअल को परफॉर्म करके अपने थिएटर से सी लुकिंग की आत्मा को दूर करना चाहता था। पर हान जिंग ने यहाँ आकर सब कुछ चौपट कर दिया था। वो सूजियो से अपने खर्चे का कंपनसेशन माँगता है, जिस पर वेनजून उसके सारे खर्चे की भरपाई करने को एग्री हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि रात में भी थिएटर में सी लुकिंग के गाने की आवाज़ आ रही थी, जिससे आसपास के लोग काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे। नेक्स्ट डे सूजी और हान जिंग लोगों को दिखाने के लिए एक दूसरे से दूर दूर बैठे थे। तभी वहाँ ऑफिसर जिन आते हैं तो सूजी और हान जिंग उन्हें दिखाने के लिए एक दूसरे से झगड़ने लगते हैं और फिर गुस्से में वहाँ से चले जाते हैं। नेक्स्ट सीन में सूजियो गॉडफादर के साथ मार्केट प्लेस में गश्त पर जाती है। यहाँ उसे बीमारी का दौरा पड़ जाता है और उसे चक्कर आने लगता है। इस पर गॉडफादर उसे रेस्ट करने का बोलकर उसके लिए खाने के लिए कुछ लेने चले जाते हैं। सूजियो बेहोश होकर गिरने लगती है। तभी वहाँ हान जिंग आकर उसे पकड़ लेता है। अब सूजियो को उसकी बीमारी का इलाज मिल गया था और वो बेटर फील करती है। इसके बाद दोनों बातें करने लगते हैं। तभी वहाँ गॉडफादर आकर दोनों को एक साथ देखकर शॉक्ड हो जाते हैं और कहते हैं कि तुम दोनों आजकल सबको दिखाने के लिए झगड़ते फिरते हो, पर यहाँ अकेले में तुम दोनों लवी डवी कपल बने बैठे हो। इस पर सूजियो गॉडफादर को समझाती है कि ऐसी कोई बात नहीं है, हान जिंग मेरी बीमारी में मेरी हेल्प करता है और हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, पर लोग हमारे बारे में अफवाहें फैला रहे हैं। अब इन अफवाहों से डरकर हम अपनी दोस्ती को खत्म करना नहीं चाहते, इसीलिए हम सबके सामने झगड़ते हैं ताकि किसी को मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो। सूजियो की बातें सुनकर गॉडफादर हान जिंग और सूजियो का हाथ एक दूसरे के हाथ में देते हैं, क्योंकि शायद उन्हें वो भी पता था जो हान जिंग और सूजियो ने अभी तक कन्फेस नहीं किया था। नेक्स्ट सीन में सूजियो थिएटर में वेनजून का न्यू प्ले देखने जाती है। उसने वहाँ हान जिंग को भी बुलाया था, पर हान जिंग अभी तक वहाँ नहीं पहुँचा था। इधर हम ड्रेसिंग रूम में मेड लुओ याओ को देखते हैं, जिसे सी लुकिंग की मौत के बाद एक्ट्रेस का रोल करने के लिए दिया जाता था, क्योंकि उसने सी लुकिंग से ओपेरा गाना सीखा था और वो बहुत अच्छा गाती थी। वो मिरर के सामने खड़ी होकर तैयार हो रही थी। तभी वहाँ उस थिएटर का फेमस एक्टर रेन आता है और उसे बुली करने लगता है। वो उसे कहता है कि तुम एक मेड हो और मेड बनकर रहो, ज्यादा उड़ने की जरूरत नहीं है। इतना कहकर वो उसे अपना स्कार्फ लाने के लिए भेजता है तो वो तुरंत वहाँ से चली जाती है। जाते वक्त वो रास्ते में सी लुकिंग की दौड़ने और गाने की आवाजें सुनती है, जिससे वह काफी ज्यादा डर जाती है। इधर वेनजून और सूजी आपस में बातें कर रहे थे, तभी वहाँ आधी की रफ्तार से हान जिंग आता है। सूजी उसे कहती है कि तुम इतने फास्ट होकर भी इतने लेट क्यों आए हो, इतनी देर से तुम कहाँ थे? हान जिंग कहता है कि मैं तुम्हारा नौकर नहीं हूँ जो तुम्हारी मर्जी से चलूं। इसी बात पर फिर से दोनों में बहस हो जाती है। वेनजून उन्हें लड़ने से रोकता है। तभी उसे कोई वर्कर बुलाने आता है तो वह अंदर जाने लगता है। जाते जाते वो उन दोनों को फाइट करने से मना करता है। उसके जाने के बाद हान जिंग सूजियो को कैंडीज देता है, जिसे सूजियो मजे लेकर खाती है। इतने में वेनजून वापस आ जाता है तो दोनों फिर से सीरियस होकर अपनी अपनी जगह पर बैठ जाते हैं। इतने में ओपेरा शुरू हो जाता है। मेड लुओ याओ स्टेज पर आकर परफॉर्म करने लगती है। वो एक रोमांटिक सॉन्ग गा रही थी जिसे वेनजून ने लिखा था। वेनजून सूजियो से पूछता है कि ये सॉन्ग कैसा है। सूजियो कहती है कि ये बहुत ही अच्छा है। इस पर हान जिंग कहता है कि ये बहुत ही घटिया और बकवास है। इस पर सूजियो उठ खड़ी होती है और उन दोनों में एक बार फिर से बहस होने लगती है। सूजियो कहती है कि तुम क्या जानो पोएट्री और रोमांस क्या होता है। इस पर हान जिंग कहता है कि हम की मैंस तुम कियान लोगों की तरह नहीं हैं कि एक साथ कई वाइफ्स और कॉन्क्यूबिन्स रखें। हम की मैन लाइफ में एक बार ही अपना पार्टनर चुनते हैं और उसी के साथ अपनी पूरी लाइफ स्पेंड करते हैं। अगर उसकी मौत हो जाए तभी हम दूसरी शादी नहीं करते। ये जानकर सूजियो हैरान होती है। यहाँ हान जिंग उसे की कंट्री में मनाए जाने वाले एक फेस्टिवल के बारे में भी बताता है, जिसमें कपल्स फुल मून की रात में एक दूसरे को प्रपोज करते हैं और लाइफ टाइम साथ निभाने का प्रॉमिस करते हैं। सूजियो से पूछती है कि अगर ये कपल कियान और की कपल हो तो भी ये प्रॉमिस किया जाता है। हान जिंग कहता है कि हाँ बिल्कुल। यहाँ हान जिंग उसे अपने एक चाइल्डहुड फ्रेंड के युनजा के बारे में बताता है, जो कि एक कियान लड़की से प्यार करता है और उसके लिए वो अपनी फैमिली और कंट्री को छोड़कर कियान कंट्री में ही भाग आया है। सूजियो से पूछती है कि क्या यहाँ आने के बाद तुम मुझसे मिले हो? तो हान जिंग कहता है कि अभी तो नहीं, पर मैं उसे जल्द ही ढूंढ लूंगा। इतने में स्टेज पर एक्टर रेन आकर परफॉर्म करने लगता है और हम थोड़ी ही दूर पर उस की मैन को देखते हैं जो कि रिचुअल से भागा था और अब उसने रेन के बॉडीगार्ड की जॉब ज्वाइन की थी। इधर एक्टर रेन परफॉर्म करते करते चकरा कर स्टेज से नीचे गिर जाता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। की मैन उसे गिरता देखकर उसके पास जाने के लिए दौड़ता है, पर तभी उसकी टक्कर चीलैन से हो जाती है।
और वो भागने की कोशिश में उसे फाइट करने लगता है। तभी हान जी की नजर उस पर पड़ती है तो वो फुर्ती से आगे बढ़कर उसे पकड़ लेता है। यहाँ वो देखता है कि वो की मैन कोई और नहीं बल्कि उसके बचपन का दोस्त के युंचा है। ये देखकर वो हैरान रह जाता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि सभी लोग एक रेस्टोरेंट में बैठकर एक्टर रेन की मौत के बारे में डिस्कस कर रहे थे। हान जिंग यहाँ के युंचा को भी अपने साथ लाया था। बातों ही बातों में पता चलता है कि के युंचा जिस कियान गर्ल से प्यार करता था वो उसे छोड़कर चली गई और अब उसके पास ना ही पैसे हैं और ना ही कोई काम। वो अपनी कंट्री भी वापस नहीं जाना चाहता, इसीलिए वो हर तरह के काम करके कियान कंट्री में सरवाइव कर रहा था। वो बताता है कि जब थिएटर के मालिक के किए जाने वाले रिचुअल्स के पैसे उसे नहीं मिले और रिचुअल कैंसिल हो गया तो उसे रेन ने अपना बॉडीगार्ड हायर किया था। के युंचा के बारे में जानकर सभी को उससे सिंपैथी होती है। इसके बाद सूजियो कहती है कि शायद एक्टर रेन ने ड्रिंक की थी जिसकी वजह से वो स्टेज पर चकराकर गिर गया था, पर कोई एक्टर स्टेज पर परफॉर्म करने से पहले ड्रिंक करके क्यों आएगा। इस पर के युंचा बताता है कि मुझे उसकी बॉडी से किसी मेडिसिन की स्मेल आ रही थी, शायद वो इस मेडिसिन की वजह से चकराकर गिर गया था। यहाँ के युंचा जल्दी जल्दी खाना खा रहा था क्योंकि वो कई दिनों से भूखा था। इस पर हान जिंग उसकी ये हालत देखकर सैड होता है और उसे कहता है कि या तो तुम वापस की कंट्री चले जाओ या फिर मेरे साथ आकर रहो, पर के युंचा इसके लिए मना कर देता है। इतने में वहाँ डरी सहमी मेड लुओ याओ आती है क्योंकि उसे लग रहा था कि सी लुकिंग की आत्मा उसे भी मार डालेगी। यहाँ वो बताती है कि एक्टर रेन सी लुकिंग को बुली और हैरेस किया करता था, शायद इसी की वजह से सी लुकिंग ने सुसाइड किया था और अब उसकी आत्मा वापस बदला लेने आई है, कहीं वो मुझे भी न मार दे क्योंकि उसके मरने के बाद मैंने उसकी जगह ले ली है। मेड लुओ याओ काफी डरी हुई थी, इसीलिए वो के युंचा को अपना बॉडीगार्ड हायर करने के लिए आई थी। वो के युंचा को अपने सेविंग्स के पैसे देती है जिस पर के युंचा एग्री हो जाता है। इसके बाद सभी अपने अपने घर जाने लगते हैं तो के युंचा मेड लुओ याओ को घर पहुंचाने जाता है। इसके बाद वेन जून सूजियो से कहता है कि चलो मैं तुम्हें घर छोड़ देता हूँ, तो हान जिंग उसे तुरंत रोकता है और कहता है कि अगर तुम इसके साथ जाओगे तो लोग तुम्हारे बारे में भी बातें बनाएंगे। वो चीलैन से सूजियो को घर छोड़ने के लिए कहता है और खुद वेन जून को उसके घर पहुंचाने जाता है। इधर मेड लुओ याओ को घर पहुंचाकर के युंचा वापस अपने घर आता है जिसकी हालत काफी खराब होती है और जगह जगह से पानी टपक रहा होता है। तभी वहाँ हान जिंग आता है और के युंचा को उसके साथ चलने के लिए कहता है, जिस पर पहले तो के युंचा एग्री नहीं होता पर फिर हान जिंग के इंसिस्ट करने पर मान जाता है। तो हान जिंग उसे अपने घर ले जाता है। नेक्स्ट डे जब हान जिंग और सूजियो पुलिस स्टेशन जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि मेड लुओ याओ ने ब्रिज से कूदकर सुसाइड कर लिया है। ये काफी हैरानी की बात थी क्योंकि कल तक तो वो अपने लिए बॉडीगार्ड हायर कर रही थी और आज उसने सुसाइड कर लिया। वो दोनों उसकी डेड बॉडी की जांच करते हैं पर वहां भी उन्हें कोई क्लू नहीं मिलता। चीफ ऑफिसर उन सभी को जल्द से जल्द इस केस को सॉल्व करने को कहते हैं। वो कहते हैं कि जो भी इस केस को सॉल्व करेगा उसे मैं प्रमोशन दूंगा। वो सोजियो से एक्टर रेन की मौत का पता लगाने को कहते हैं, तभी ऑफिसर जिन सामने आकर कहते हैं कि मैं मेड लुओ याओ के केस की इन्वेस्टिगेशन करूंगा। यहाँ हान जिंग सूजियो से अपनी नाराजगी को प्रिटेंड करता हुआ ऑफिसर जिन के साथ जाता है और सूजियो गॉडफादर के साथ एक्टर रिन की मौत का पता लगाने के लिए जाती है। हान जिंग क्राइम सीन पर पहुंचकर ऑफिसर जिन को डिस्ट्रैक्ट करते हुए दूर भेज देता है। फिर वो अकेला सारी चीजों की बारीकी से जांच करता है। यहाँ उसे एक गीली मिट्टी के ढेर पर एक फुटप्रिंट मिलता है, जहाँ से एक अजीब तरह की स्मेल आ रही थी। इधर सूजी और गॉडफादर थिएटर के सारे नौकरों से पूछताछ करते हैं, जिनमें से कुछ सर्वेंट तो ये बताते हैं कि सी लुकिंग अमीर लोगों को सेड्यूस किया करती थी और उसका कैरेक्टर बिल्कुल भी सही नहीं था, वो काफी गरीब थी और वो ये सब कुछ ज्यादा मनी अर्न करने के लिए करती थी। इन्हीं सारे सर्वेंट्स के बीच एक ओल्ड मैन भी होता है जो कि गूंगा था। सूजी और गॉडफादर उसे कोई पूछताछ नहीं करते और उसे जाने देते हैं। तभी एक लेडी आकर ये बताती है कि सी लुकिंग ऐसी नहीं थी, वो बहुत सुंदर थी और टैलेंटेड भी, इसीलिए सभी अमीर लोग उसके पीछे पड़े थे। ये लेडी ये भी बताती है कि एक्टर रेन स्टेज पर जाने से पहले एक गिलास फ्रूट जूस पिया करते थे और जिस दिन उनकी मौत हुई उस दिन भी वो स्टेज पर जाने से पहले जूस पीकर ही गए थे। इस पर सूजी और गॉडफादर थिएटर के किचन में जाकर चेक करने लगते हैं। तभी वहाँ के युनचा आता है और उन्हें बताता है कि उसे हान जिंग ने उनकी हेल्प के लिए भेजा है। अब सूजी के युनचा से उस मेडिसिन को स्मेल करके ढूंढने को कहती है जो उसने एक्टर रेन की बॉडी पर स्मेल की थी। इस पर के युनचा पूरी किचन में स्मेल करता है पर उसे वो मेडिसिन नहीं मिलती। इस पर सूजियो के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो के युनचा को अपनी मदर के मेडिसिन रूम में ले जाती है, जहां उसकी मदर मेडिसिन बनाया करती थी। यहाँ स्मेल करके के युनचा उस मेडिसिन को ढूंढ लेता है, पर इतनी सारी मेडिसिन को स्मेल करके उसकी हालत काफी ज्यादा खराब हो जाती है। सूजियो मेडिसिन को देखती है तो उसे पता चलता है कि उस मेडिसिन के ओवरडोज को देकर किसी भी बंदे को पैरालाइज किया जा सकता है। शायद इसी वजह से एक्टर रेन स्टेज से गिर गया था। इसी के साथ ये पार्ट एंड होता है। तो दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि कहानी में आगे क्या हुआ तो बने रहिए मेरे साथ। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियोस की इंस्टेंट नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.